Rise का opposite word kya hota hai ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Rise का मतलब होता है ऊंचा या ऊपर उठता हुआ। तो Rise का ऑपोजिट हो सकता है फॉल या सेट, यानी कि कोई चीज़ या तो गिरती हुई हो या किसी चीज़ का गिरना, या जैसे सूर्य उदय होता है तो हम Rise कहते हैं और सूर्य जब अस्त होता है तो उसको हम सनसेट कहते हैं। तो Rise का ऑपोजिट हो सकता है फॉल या सेट, यानी कि जैसे आप कह सकते हैं the sun rises in the east, और इसका उल्टा कह सकते हैं the sun sets in the west. या फिर आप कह सकते हैं the hot air balloon began to rise, या फिर आप कह सकते हैं the hot air balloon began to fall, यानी कि हॉट एयर बलून जो है ऊपर जाने लगा या नीचे आने लगा। या फिर आप कह सकते हैं the price of the stock started to rise, यानी कि स्टॉक का जो प्राइस है वो बढ़ने लगा, ऊपर जाने लगा। और इसका उल्टा आप कह सकते हैं the price of stock started to fall, यानी कि स्टॉक का प्राइस जो है वो नीचे गिरने लगा।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब hindi और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।